नमस्ते मेरे प्यारे दोस्तों, सेट प्रैक्टिस करने का मतलब होता है कि एग्जाम के सिलेबस और पैटर्न के आधार पर तैयारी को सटीक और स्ट्रॉन्ग बनाना, साथ में महत्वपूर्ण प्रश्नों का रिवीजन करना जो परीक्षा में बार बार पूछा जाता है। ना संघर्ष ना तकलीफ तो खाक मजा है जीने में, बड़े बड़े तूफान थम जाते हैं जब आग लगी हो सीने में। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में यह प्रावधान किया गया है कि राष्ट्रपति की सहायता करने और उसे सलाह देने के लिए प्रधानमंत्री की अध्यक्षता वाली एक मंत्री परिषद होगी, जिसकी सलाह के अनुसार राष्ट्रपति अपने कार्यों का निर्वहन करेंगे। तो ये है अनुच्छेद चौहत्तर के एक में है। इसका करेक्ट आंसर हो गया सी। अनुच्छेद चौहत्तर के एक में क्या है कि राष्ट्रपति की सहायता करने के लिए या उसे सलाह देने के लिए प्रधानमंत्री की अध्यक्षता वाली एक मंत्री परिषद होगी। यह है अनुच्छेद चौहत्तर के एक में। अब राष्ट्रपति का पद किस अनुच्छेद में है? तो वो है अनुच्छेद बावन में है, ठीक है। और राष्ट्रपति पर महाभियोग किस अनुच्छेद में है? तो अनुच्छेद इकसठ में। राष्ट्रपति को क्षमादान की शक्ति किस अनुच्छेद में है? तो अनुच्छेद बहत्तर में। ये सारे इंपॉर्टेंट अनुच्छेद है जो एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि राष्ट्रपति संसद का संयुक्त अधिवेशन बुला सकता है, वो किस अनुच्छेद के तहत? तो वो है अनुच्छेद एक सौ आठ। ये आपको याद रखना है, अनुच्छेद एक सौ आठ के तहत वो संसद का संयुक्त अधिवेशन बुलाता है, ठीक है। अच्छा, संयुक्त संसद का संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्ष, अध्यक्षता कौन करता है? तो लोकसभा अध्यक्ष करता है, ये ध्यान रखना है। और एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि राष्ट्रपति को अध्यादेश जारी करने की शक्ति किस अनुच्छेद में है? तो राष्ट्रपति अध्यादेश जारी करता है अनुच्छेद एक सौ तेईस के अंतर्गत, ये राष्ट्रपति जारी करता है। अच्छा, राज्यपाल किस अनुच्छेद के तहत अध्यादेश जारी करता है? तो राज्यपाल करता है, ये दो को है ना इधर कर दीजिए, यानी कि दो एक तीन, राज्यपाल अध्यादेश जारी करता है दो एक तीन यानी दो सौ तेरह अनुच्छेद के तहत, ठीक है। राष्ट्रपति अध्यादेश जारी करता है एक दो तीन यानी एक सौ तेईस, और राज्यपाल ये दो सौ तेरह अनुच्छेद के तहत अध्यादेश जारी करता है, ऐसे याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चौदह वर्ष से कम उम्र के बच्चों को जोखिम भरे काम पर न लगाना किस अधिकार के प्रति संरक्षण है? तो इसका करेक्ट आंसर है शोषण के विरुद्ध जो अधिकार है उसके प्रति ये क्या है, संरक्षण है, ठीक है, शोषण के विरुद्ध अधिकार है। अनुच्छेद चौबीस में क्या है? अनुच्छेद चौबीस में क्या है कि कारखाना आदि में बालकों के नियोजन का प्रतिबंध है ना, प्रतिषेध है, ठीक है। और मानव के दुर्व्यापार और बलात् श्रम का प्रतिषेध अनुच्छेद तेईस में है, ठीक है। मौलिक अधिकार है किस भाग में? मौलिक अधिकार है भाग तीन में, ठीक है। मौलिक अधिकार किस अनुच्छेद में है? तो अनुच्छेद बारह से पैंतीस तक है मौलिक अधिकार। मौलिक अधिकार किस देश से लिया गया है? अमेरिका से लिया गया है। एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता किस अनुच्छेद में है? तो वो अनुच्छेद इक्कीस में है।
ठीक है, शिक्षा का अधिकार किस अनुच्छेद में है? तो अनुच्छेद 21 के को में है, तो ये ध्यान रखना आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लोकतांत्रिक पूंजीवाद सर विश्वेश्वरैया योजना से प्रभावित रहा है, यह किस देश से प्रभावित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, अमेरिका से प्रभावित है। लोकतांत्रिक पूंजीवाद जो है ना, ये अमेरिका से प्रभावित है। दोस्तों तैयारी करने का शानदार तरीका यही होता है कि जब भी आपके सामने कोई भी क्वेश्चन आए, उससे रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो अब तक आप पढ़े हैं, ठीक है, सबको एक साथ रिवीजन करना चाहिए। कंफ्यूजन वाले प्रश्न को भी कहीं से भी ढूंढ के एक जगह एक साथ पढ़ना चाहिए, इससे आपकी बहुत शानदार कम समय में बेहतर तैयारी हो जाती है। ठीक है, अब एम विश्वेश्वरैया से एक क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि जो अभियंता दिवस है ये किसके जन्म दिवस पर मनाया जाता है? तो एम विश्वेश्वरैया के जन्म दिवस पर मनाया जाता है। अभियंता दिवस कब मनाया जाता है? 15 सितंबर को मनाया जाता है। ठीक है, ये सर विश्वेश्वरैया जो है ये एक इंजीनियर थे, ठीक है, ये ध्यान रखना है। और इनका जन्म हुआ था 15 सितंबर 1861 को, तो यही 15 सितंबर को अभियंता दिवस मनाया जाने लगा। इनका जन्म हुआ था कर्नाटक के मैसूर में। ठीक है, एक पुस्तक है इनका, a planned economy for India, पुस्तक के लेखक कौन है? सर विश्वेश्वरैया है। ठीक है, एम विश्वेश्वरैया भी कहते हैं इसको, मोक्षगुंडम विश्वेश्वरैया, तो ये ध्यान रखना आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पंचायती राज की अन्य संस्थाओं की तरह ग्राम पंचायत के लिए भी अनुदान यानी सब्सिडी का प्रावधान कौन संस्था करता है? तो इसका करेक्ट आंसर है राज्य वित्त आयोग करता है। ठीक है, पंचायती राज की अन्य संस्थाओं की तरह ग्राम पंचायत के लिए भी सब्सिडी का प्रावधान करता है राज्य वित्त आयोग। अब राज्य वित्त आयोग किस अनुच्छेद में यह क्वेश्चन पूछा जाता है? तो राज्य वित्त आयोग का गठन है अनुच्छेद 243 के आई में है। आई आयोग है ना, आई आयोग, राज्य वित्त आयोग का गठन है 243 के आई में। और केंद्र जो, केंद्र का जो वित्त आयोग है वो किस अनुच्छेद में है? तो वो है अनुच्छेद 280 में। एक क्वेश्चन ये पूछा जाता है जो केंद्र का जो वित्त आयोग का गठन कौन करता है? तो राष्ट्रपति करता है। कितने वर्षों के लिए? 5 वर्षों के लिए। और राज्य वित्त आयोग का गठन कौन करता है? राज्यपाल करता है, वो भी 5 वर्षों के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस पंचवर्षीय योजना के दौरान आपातकाल लगाया गया था, नए चुनाव हुए थे और जनता पार्टी चुनी गई थी? तो इसका करेक्ट आंसर है ये पांचवी पंचवर्षीय योजना में हुआ था। ये कब? देखिए 1975 की बात है, जब आपातकाल लगा था ना, तो उस समय आपातकाल भी लगी थी और चुनाव हुआ था और जनता पार्टी की सरकार चुना गया था। पांच, पांचवी पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल कब तक है? तो 1974 से 78 है। ठीक है, एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि गरीबी हटाओ का नारा किस पंचवर्षीय योजना में दिया गया? तो पांचवी पंचवर्षीय योजना में दिया गया। पंचवर्षीय योजना से काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है, तो आपको सबको एक साथ यहाँ ध्यान रखना है। ठीक है, पहली पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल है उन्नीस सौ इक्यावन से छप्पन, दूसरा छप्पन से इकसठ, तीसरा इकसठ से छियासठ, ठीक है, और चौथा है उनहत्तर से चौहत्तर, तो बीच में जो छियासठ से उनहत्तर है वो योजना अवकाश कहलाया। डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है कि योजना अवकाश की अवधि है, तो उन्नीस सौ छियासठ से उनहत्तर जो है ना ये योजना अवकाश था। फिर उनहत्तर से चौहत्तर हुआ था चौथी पंचवर्षीय योजना, अब पांचवी उन्नीस सौ चौहत्तर से अठहत्तर, ठीक है। अब एक क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि पहली जो पंचवर्षीय योजना है उसका उद्देश्य क्या था, तो कृषि था, ठीक है। दूसरा का उद्देश्य क्या था, उद्योगों का विकास। एक क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि दुर्गापुर इस्पात संयंत्र किस पंचवर्षीय योजना में स्थापित हुआ, तो आपको याद रखना है दुर्गापुर, भिलाई और राउरकेला, ये तीनों इस्पात संयंत्र का स्थापना दूसरी पंचवर्षीय योजना में हुआ था। अब एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि दुर्गापुर इस्पात संयंत्र किस देश के सहयोग से स्थापित हुआ था, तो ये ब्रिटेन के सहयोग से स्थापित हुआ था। इसे याद रखना है द्रविड़ यानी दुर्गापुर ब्रिटेन के सहयोग से। और भिलाई कारखाना जो है वो किस देश के सहयोग से स्थापित हुआ, तो भिलाई हुआ था रूस के सहयोग से। इसे याद करना है भीरू यानी भिलाई रूस के सहयोग से। और राउरकेला किस देश के सहयोग से स्थापित हुआ, तो जर्मनी के सहयोग से। इसे याद रखना है राज यानी राउरकेला जर्मनी के सहयोग से स्थापित हुआ था, ठीक है। एक काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि अभी पीछे जितना भी एग्जाम हुआ सभी एग्जाम में पूछा गया था, रेलवे, एनटीपीसी, Bihar SSC सीजीएल में, कि जो पंचवर्षीय योजना है दूसरी पंचवर्षीय योजना किस मॉडल पर आधारित है, तो पीसी महालनोबिस मॉडल पर आधारित है, ठीक है। अब पहली पंचवर्षीय योजना हेरोड डोमर मॉडल पर आधारित है। फिर से समझिए, पहली पंचवर्षीय योजना हेरोड डोमर मॉडल पर आधारित है और दूसरी पंचवर्षीय योजना पीसी महालनोबिस मॉडल पर आधारित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस महिला को भारतीय क्रांतिकारियों का माता कहा जाता है, तो ये मैडम भीकाजी कामा को भारतीय क्रांतिकारियों का माता जी कहा जाता है, ठीक है। अब इससे दो तीन क्वेश्चन इंपॉर्टेंट जो कि एग्जाम में पूछा हुआ है, बीपीएससी में पूछा था क्वेश्चन कि मैडम भीखाजी कामा ने 1907 में विदेश में तिरंगा कहाँ पर फहराया था, तो फहराया था ऑप्शन में मालूम क्या था, स्टटगार्ट। तो ये ध्यान रखना है, ये जर्मनी के स्टटगार्ट में ये फहराया था, ठीक है, जर्मनी के स्टटगार्ट में मैडम भीखाजी, मतलब पहली बार है ना विदेशों में तिरंगा किसने फहराया, ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है, तो मैडम भीखाजी कामा ने फहराया था। और कहाँ फहराया, तो जर्मनी के स्टटगार्ट में फहराया था, ये ध्यान रखना है, ठीक है। और एक क्वेश्चन याद रखना है कि स्वतंत्रता आंदोलन की, स्वतंत्र, स्वतंत्र आंदोलन की ये वयोवृद्ध महिला किसे कहा जाता है, तो अरुणा आसफ अली को कहा जाता है, ठीक है। और ये हो गया क्या, स्वतंत्र आंदोलन की वयोवृद्ध महिला। लेकिन अगर सिंपल में पूछे कि भारत का वयोवृद्ध किसे कहा जाता है, तो दादा भाई नेहरू को भी कहा जाता है ना। भारत का वयोवृद्ध यानी ग्रैंड ओल्ड मैन कहा जाता है दादा भाई नेहरू जी की। भारत की कोकिला किसे कहा जाता है, तो सरोजिनी नायडू को कहा जाता है भारत की कोकिला, ठीक है, ये ध्यान रखना है।
और स्वर कोकिला किसे कहा जाता है? वो लता दी है ना, लता मंगेशकर को स्वर कोकिला कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राज्यसभा के सभापति होते हैं, तो होते हैं कौन? वो उपराष्ट्रपति होते हैं राज्यसभा के सभापति। अभी वर्तमान में कौन है राज्यसभा के सभापति? तो जगदीप धनखड़, जो कि भारत के अभी वर्तमान में उपराष्ट्रपति है, जगदीप धनखड़, ठीक है। अब राज्यसभा यहाँ आया तो राज्यसभा से जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है सबको यहाँ देखेंगे। राज्यसभा का गठन कब हुआ? उन्नीस सौ बावन में हुआ। लोकसभा के गठन भी उन्नीस सौ बावन में ही हुआ था, ठीक है। और राज्यसभा के सदस्यों का जो है ना कार्यकाल कितना होता है? तो छः वर्ष होता है, ठीक है। और उसमें क्या होता है, प्रत्येक दो वर्ष बाद वन बाई थ्री, एक बट्टा तीन सदस्य है वो सेवानिवृत्त हो जाता है और नए सदस्य उसमें चुने जाते हैं, ठीक है। राज्यसभा है ना एक अस्थायी सदन है, ठीक है, ये ध्यान रखना है। मतलब लोकसभा भंग किया जा सकता है लेकिन राज्यसभा को भंग नहीं किया जा सकता है। राज्यसभा एक अस्थायी सदन है, ये याद रखना है, ठीक है। अच्छा, ये राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए जो न्यूनतम आयु कितना होना चाहिए? तो राज्यसभा सदस्य के लिए न्यूनतम आयु तीस वर्ष होना चाहिए, राज्यसभा के लिए तीस वर्ष और लोकसभा के लिए पच्चीस वर्ष, ये याद रखना है, ठीक है। और संसद किस अनुच्छेद में, राज्यसभा किस अनुच्छेद में और लोकसभा किस अनुच्छेद में, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जाता है। तो संसद है अनुच्छेद उन्यासी में और राज्यसभा का गठन किस अनुच्छेद में, अस्सी में, और लोकसभा का गठन है इक्यासी में, इसे याद रखना है। ये लगातार अनुच्छेद है उन्यासी अस्सी इक्यासी, इसे याद रखना है। सरल एक शब्द हो गया सरल, है ना। संसद, राज्यसभा और लोकसभा किस किस अनुच्छेद में, उन्यासी अस्सी और इक्यासी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में मानव अधिकार सुरक्षा अधिनियम कब पारित हुआ? तो इसका करेक्ट आंसर है उन्नीस सौ तिरानवे में पारित हुआ था मानव अधिकार सुरक्षा अधिनियम, ठीक है। और ईस्वी वाला जब भी आपके सामने कोई क्वेश्चन आए तो आप रिलेट करिए कि कोई भी और इम्पोर्टेंट घटना को उस ईस्वी से रिलेट कर दें ताकि आपको याद रहे, क्योंकि ईस्वी वाला बहुत सारा क्वेश्चन है, कंफ्यूजन हो जाता है, याद नहीं रहता है। तो उन्नीस सौ तिरानवे में और क्या हुआ था? पंचायती राज व्यवस्था कब लागू हुआ था? चौबीस अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे में ही लागू हुआ था, ठीक है। पंचायती राज व्यवस्था लागू हुआ था उन्नीस सौ तिरानवे में, और राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग की स्थापना भी उन्नीस सौ तिरानवे में हुआ। तीन चीज़ हो गया, फिर से समझिए, मानव अधिकार सुरक्षा अधिनियम कब पारित हुआ? उन्नीस सौ तिरानवे में, और राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग का स्थापना भी हो गया था उन्नीस सौ तिरानवे में, और पंचायती राज व्यवस्था कब लागू हुआ? तो उन्नीस सौ तिरानवे में, ठीक है। अब मानव अधिकार से क्वेश्चन पूछा जाता है कि विश्व मानव अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? तो दस दिसंबर को मनाया जाता है, ठीक है। दस दिसंबर को। और क्या इंपॉर्टेंट है, नोबेल पुरस्कार कब दिया जाता है? तो दस दिसंबर को ही दिया जाता है, ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आर्थिक दृष्टि से एक पिछड़े देश की विशेषता नहीं है, प्रति व्यक्ति निम्न आय, आर्थिक दृष्टि से पिछड़े तो प्रति व्यक्ति निम्न आय, ये सही है। और उच्च मृत्यु दर, उच्च मृत्यु दर ये भी सही है, और उच्च निरक्षरता ये भी सही है। प्राथमिक क्षेत्र में निम्न श्रम अनुपात ये सही नहीं है, यानी इसका करेक्ट आंसर हो गया ऑप्शन नंबर डी, ये पिछड़े देश की विशेषता नहीं है। ठीक है, देखिए पिछड़े देश की विशेषता क्या क्या है? प्रति व्यक्ति निम्न आय, उच्च मृत्यु दर और उच्च निरक्षरता। ठीक है, और विकसित देश की जो उसका जो विशेषता होता है वो क्या होता है? उच्च साक्षरता, उच्च प्रति व्यक्ति आय और उच्च नगरीकरण, ये होता है विकसित देशों की विशेषता। अच्छा, अर्थशास्त्र के जनक कौन है? Adam Smith. नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बांग्लादेश की आधिकारिक भाषा क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर है बांग्ला। ठीक है, बांग्लादेश की आधिकारिक भाषा है बांग्ला। देखिए पड़ोसी देश की भाषा, राजधानी, मुद्रा, ये सब काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जब भी आपके सामने आए निश्चित रूप से उसे अच्छे से याद कर लेना। ठीक है, एग्जाम में पूछा जाता है। तो बांग्लादेश की राजधानी कहाँ है? ढाका। बांग्लादेश की मुद्रा क्या है? टका। ठीक है, और एक क्वेश्चन बांग्लादेश से ये पूछा जाता है कि भारत के साथ सर्वाधिक लंबी सीमा किस देश का है? तो बांग्लादेश का। ठीक है, एक क्वेश्चन पूछा जाता है चीन की भाषा क्या है? तो मंदारिन है, ये ध्यान रखना है। अच्छा, बांग्लादेश स्वतंत्र कब हुआ? 1971 में हुआ था। ठीक है, एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि बांग्लादेश को किस देश ने सबसे पहले स्वतंत्र घोषित किया? तो भारत ने किया था, ये ध्यान रखना है। एक क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि बांग्लादेश में ब्रह्मपुत्र नदी को क्या कहा जाता है? तो जमुना कहा जाता है। बांग्लादेश में ब्रह्मपुत्र नदी को जमुना कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पंचायत समिति के सदस्य, पंचायत समिति के सदस्य ये क्या होते हैं? प्रत्यक्ष रूप से जनता द्वारा निर्वाचित किए जाते हैं। तो इसका आंसर हो गया सी। ठीक है, देखिए भारत में क्या पंचायती राज के तीन स्तर है। ठीक है, वो कौन कौन सा है? ग्राम स्तर पर होता है ग्राम पंचायत, और प्रखंड स्तर पर होता है पंचायत समिति, और जिला स्तर पर होता है जिला परिषद। ठीक है, एक क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि त्रिस्तरीय, त्रिस्तरीय पंचायत राज का सुझाव किसने दिया था? तो वो दिया था बलवंत, बलवंत राय मेहता। ठीक है, ये त्रिस्तरीय का है। और द्विस्तरीय पंचायत राज व्यवस्था का सुझाव किसने दिया? तो वो दिया था अशोक मेहता। ठीक है, ये दो क्वेश्चन है जो पूछा जाता है। ठीक है, तो इसे याद कैसे रखना है? देखिए कभी कंफ्यूजन ना हो। देखिए त्रिस्तरीय में तीन शब्द आएगा, बलवंत राय मेहता। त्रिस्तरीय पंचायत राज का सुझाव किसने दिया? बलवंत राय मेहता। और द्विस्तरीय किसने दिया? दो शब्द वाला, अशोक मेहता। तो ऐसे याद रखना है। ठीक है, वर्तमान में अभी कौन सा लागू है भारत में? तो त्रिस्तरीय पंचायत व्यवस्था लागू है। ठीक है, ये ध्यान रखना है। अच्छा, पंचायती राज व्यवस्था कब लागू हुआ था? तो 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे में लागू हुआ था। ये 24 अप्रैल से एक क्वेश्चन और पूछा जाता है कि पंचायती राज दिवस कब मनाया जाता है? तो 24 अप्रैल को, क्योंकि 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को पंचायती राज व्यवस्था लागू हुआ था। ग्राम पंचायत का गठन किस अनुच्छेद में? ये क्वेश्चन पूछा जाता है तो अनुच्छेद 40 में है। ठीक है, ये याद रखना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में प्याज उत्पादन में मुख्य राज्य कौन सा है? तो महाराष्ट्र है। सबसे ज़्यादा प्याज कहाँ होता है? महाराष्ट्र में होता है, ठीक है। और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये पूछा जाता है, नारियल का उत्पादन सबसे ज़्यादा कहाँ होता है? केरल में। रबर का केरल में, इलायची का केरल में, मसालों का रानी किसे कहा जाता है? केरल में, ठीक है। उच्च साक्षरता वाला राज्य कौन सा है? केरल है। और सर्वाधिक लिंगानुपात वाला राज्य कौन सा है? केरल है। फिर से समझिए, नारियल, रबर और इलायची का सबसे अधिक उत्पादन केरल में होता है। सबसे उच्च साक्षरता वाला राज्य केरल है। तो ये सारे चीज़ें याद रखना है, ठीक है। और सब्जी, गन्ना और गेहूं उत्पादन में प्रथम राज्य कौन सा है? यूपी। फिर से समझिए, सब्जी, गन्ना और गेहूं, ये तीनों में सब एक नंबर में है यूपी। और चाय का सर्वाधिक उत्पादन कहाँ होता है? तो असम में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टीन, क्वेश्चन नंबर तेरह में है कि हड़प्पा संस्कृति का एक अन्य नाम है, तो इसका करेक्ट आंसर है कांस्य युगीन सभ्यता कहा जाता है। क्यों? देखिए, कांस्य युगीन सभ्यता इसलिए कहा जाता है कि एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि सबसे पहले मानव ने किस धातु का प्रयोग किया था? तो तांबा का किया था। तो तांबा है ना, कांसा में पाया जाता है तांबा, ठीक है। कांसा में क्या रहता है? तांबा और टीन का मिश्रण है कांसा, तो इसलिए इसे कांस्य युगीन सभ्यता कहा जाता है, ठीक है, ये ध्यान रखना है। और एक क्वेश्चन याद रखना है, भारत की प्राचीनतम सभ्यता कौन सा है? तो हड़प्पा सभ्यता। हड़प्पा सभ्यता का काल कब से कब माना जाता है? तो तेईस सौ पचास ईसा पूर्व से सत्रह सौ पचास ईसा पूर्व माना जाता है। हड़प्पा सभ्यता की खोज किसने किया? दयाराम साहनी ने किया उन्नीस सौ इक्कीस में। हड़प्पा किस नदी के किनारे है? रावी नदी के किनारे। सबसे पहले किस धातु का प्रयोग हुआ था? तो तांबा का हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बौद्ध कला का प्रसिद्ध केंद्र कौन सा है? तो इसका करेक्ट आंसर है अमरावती है। अमरावती है बौद्ध कला का प्रसिद्ध केंद्र है अमरावती। अमरावती अभी वर्तमान में क्या है मालूम? ये आंध्र प्रदेश की राजधानी कहाँ है? तो अमरावती है। एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि सांची का स्तूप किसने बनवाया? तो अशोक ने बनवाया। फिर एक नया क्वेश्चन अब पूछा जाने लगा है, धामेक स्तूप किसने बनवाया? तो ये अशोक ने ही बनवाया, ये ध्यान रखना है। सांची का स्तूप एमपी में, धामेक स्तूप यूपी में है, ठीक है। अब एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि बुद्ध ने अपना पहला उपदेश कहाँ दिया? सारनाथ में। सर्वाधिक उपदेश कहाँ दिया? श्रावस्ती में। ऐसे रिलेट करना, सर्वाधिक श्रावस्ती, सर्वाधिक श्रावस्ती में दिया, ठीक है। गौतम बुद्ध की मृत्यु कहाँ हुई? तो कुशीनगर में हुआ। तो ये तीनों कहाँ है? उत्तर प्रदेश में। सारनाथ, श्रावस्ती और कुशीनगर, ये कहाँ है? तीनों यूपी में है, ठीक है। अब ये कला से है ना, जैसे एक क्वेश्चन पूछा जाता है गंधार कला किस का मिश्रण है? तो हिंद और यूनानी का कला का मिश्रण है गंधार कला। एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बार बार रिपीट होता है कि गंधार कला का विकास सबसे तेजी से किसके काल में हुआ? तो कनिष्क के शासनकाल में हुआ, ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मेहरौली अभिलेख से किस सम्राट के संबंध में जानकारी प्राप्त होती है? तो इसका करेक्ट आंसर है चंद्रगुप्त द्वितीय के बारे में जानकारी प्राप्त होता है मेहरौली अभिलेख से, ठीक है। अभिलेख से क्वेश्चन पूछा जाता है, जैसे ऐहोल अभिलेख का संबंध किससे है? तो ऐहोल पुलकेशिन द्वितीय से। जूनागढ़ रुद्रदामन से संबंधित है। प्रयाग प्रशस्ति ये समुद्रगुप्त से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वेदांत शब्द का प्रयोग किसके लिए किया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर है ये उपनिषदों के लिए किया गया है। ठीक है, वेदांत शब्द का प्रयोग उपनिषदों के लिए किया गया। वेद का अर्थ क्या होता है? वेद का अर्थ होता है असीम ज्ञान। उपनिषद का अर्थ क्या होता है? पैस पास बैठकर ज्ञान प्राप्त करना उपनिषद का मतलब होता है। उपनिषदों की संख्या कितनी है? 108। ठीक है, और एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि सत्यमेव जयते किस उपनिषद से लिया गया? तो मुंडको उपनिषद से लिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर है 8 सितंबर को मनाया जाता है। यहाँ पर क्या है, कंफ्यूजन वाला कुछ क्वेश्चन है, सबको एक साथ देखेंगे। ठीक है, राष्ट्र ये क्या अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस ये हो गया 8 सितंबर को। ठीक है, और राष्ट्रीय शिक्षा दिवस कब मनाया जाता है? 11 नवंबर को राष्ट्रीय शिक्षा दिवस। ठीक है, और शिक्षक दिवस कब मनाया जाता है? तो 5 सितंबर को। देखिए ये 5 सितंबर को हो गया शिक्षक दिवस। ठीक है, और 5 अक्टूबर को क्या हो जाता है? विश्व शिक्षक दिवस, विश्व वाला। ठीक है, विश्व शिक्षक दिवस। देखिए 5 सितंबर को शिक्षक दिवस, फिर विश्व शिक्षक दिवस पूछे तो 5 अक्टूबर हो गया। और अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस 8 सितंबर को, और राष्ट्रीय शिक्षा दिवस 11 नवंबर को। तो ये ध्यान रखना है, ये कंफ्यूजन वाला क्वेश्चन है। और सितंबर में एक और है, 15 सितंबर को क्या मनाया जाता है? ये अभियंता दिवस मनाया जाता है। और 16 सितंबर को मनाया जाता है ओजोन संरक्षण दिवस। ठीक है, और अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस मनाया जाता है 21 सितंबर को। यहाँ सितंबर वाला अगर सिर्फ देखें तो 5 सितंबर को शिक्षक दिवस, 8 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस, 15 को अभियंता दिवस और 16 सितंबर को ओजोन संरक्षण दिवस और 21 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस। इतना याद रखना है। ठीक है, बाकी ये नवंबर में हो गया, ये क्या हुआ, राष्ट्रीय शिक्षा दिवस, और 5 अक्टूबर को विश्व शिक्षक दिवस। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो इसका करेक्ट आंसर है कि ऊंचाई महत्वपूर्ण नहीं है, कॉफ़ी के बारे में बता रहा है, ऊंचाई महत्वपूर्ण नहीं है, कॉफ़ी के लिए छाया का फैक्टर महत्वपूर्ण है। ठीक है, ये आंसर सही है। ठीक है, अब कॉफ़ी से कौन सा क्वेश्चन पूछा जाता है कि कॉफ़ी का सर्वाधिक उत्पादक राज्य देश कौन सा है? तो ब्राज़ील है। और कॉफ़ी का सर्वाधिक उत्पादक राज्य वो है कर्नाटक। ठीक है, चाय का सर्वाधिक उत्पादक देश कौन सा है? तो चीन है। और भारत में चाय का सर्वाधिक उत्पादक किस राज्य में होता है? असम में होता है। ठीक है, ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गन्ना की फसल लगभग कितने समय में तैयार की जाती है? तो इसका करेक्ट आंसर है 12 माह में लगभग तैयार होता है गन्ना की फसल। गन्ना का जन्मभूमि किस देश को माना जाता है? तो भारत को माना जाता है। ठीक है, गन्ना का सर्वाधिक उत्पादक देश कौन सा है? तो वो है ब्राजील। गन्ना का सर्वाधिक उत्पादक राज्य कौन सा है? तो यूपी है। देखिए गन्ना के उत्पादन में ना कभी यूपी और कभी थी महाराष्ट्र, ये दोनों कभी आगे पीछे हो जाता है, ठीक है। लेकिन वर्तमान में अभी यूपी आगे है, सर्वाधिक गन्ना का उत्पादन सर अभी है यूपी में। गन्ना अनुसंधान केंद्र कहाँ है? तो कोयम्बटूर में है, तो ये ध्यान रखना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सी रबी की फसल नहीं है? तो ये मक्का जो है ना रबी की नहीं है, ये खरीफ की फसल है। जैसे खरीफ में फसल में आ जाता है मक्का, धान, गन्ना और मूंग, ये सब क्या है? खरीफ की फसल है। मक्का, धान, गन्ना, मूंग खरीफ की फसल है, ठीक है। और ये गेहूं, जौ, सरसों, ये सब रबी की फसल है। तो बोला रबी की फसल कौन नहीं है? तो ये मक्का क्या खरीफ की फसल है, ठीक है। अच्छा, विश्व में सबसे अधिक मक्का किस देश में होता है? तो ये होता है अमेरिका में, ठीक है। मक्का का सर्वाधिक उत्पादक राज्य कौन सा है? तो राज्य में है कर्नाटक, कॉफ़ी में भी है कर्नाटक, तो ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत का अंतिम महान राजपूत शासक कौन था? तो इसका करेक्ट आंसर है पृथ्वीराज चौहान तृतीय था, ठीक है। ये अंतिम महान राजपूत शासक था पृथ्वीराज चौहान तृतीय। अब एक दो क्वेश्चन यहाँ पूछा जाता है कि तराइन का जो प्रथम युद्ध हुआ था ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में, वो पृथ्वीराज चौहान और किसके बीच हुआ था? मोहम्मद गौरी के बीच हुआ था। उसमें पृथ्वीराज चौहान विजयी हुआ था, ठीक है। तराइन के प्रथम युद्ध में कौन जीता था? पृथ्वीराज चौहान। और तराइन का दूसरा युद्ध होता है ग्यारह सौ बिरानवे में, इसमें कौन जीता? मोहम्मद गौरी। पहला में देखिए, पहला में जीता पृथ्वीराज चौहान और दूसरा युद्ध जो हुआ तराइन में, तराइन का, वो उसमें जीता मोहम्मद गौरी, पृथ्वीराज चौहान को हरा दिया था, ठीक है। एक क्वेश्चन पूछा जाता है पृथ्वीराज राजसो पुस्तक के लेखक कौन है? तो चंद्र बदाई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस शासक ने दासों को यानी कि गुलामों को के रख रखाव के लिए एक अलग विभाग की स्थापना की थी? तो इसका करेक्ट आंसर है फिरोज शाह तुगलक ने किया था, ठीक है। तो अब यहाँ क्या दासों के रख रखाव के लिए तो एक क्वेश्चन पूछा जाता है, मालूम सबसे अधिक गुलाम जो है ना किसके दरबार में रहता था? तो सबसे अधिक गुलाम है ना फिरोज शाह तुगलक के दरबार में था, एक लाख अस्सी हज़ार गुलाम इसके दरबार में था, ठीक है। इसलिए ये दासों के रखरखाव के लिए एक अलग विभाग की स्थापना किया था फिरोज शाह तुगलक। एक क्वेश्चन पूछा जाता है इससे कि ब्राह्मणों पर सबसे पहले जजिया कर किसने लगाया? तो फिरोज शाह तुगलक ने ही लगाया था, ये याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित सहायक संधि को निम्नलिखित में से किस राज्य ने स्वीकार नहीं किया था? तो इसका करेक्ट आंसर है मैसूर ने सहायक संधि को स्वीकार नहीं किया था। एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि सहायक संधि पर हस्ताक्षर कर पहले कौन किया था? तो हैदराबाद के निजाम ने किया था, ठीक है। सहायक संधि का जनक कौन है? तो लॉर्ड वेलेजली है। लॉर्ड वेलेजली को बंगाल का शेर भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वह कौन सी घटना थी जिसके बाद महात्मा गांधी ने ब्रिटिश सरकार के विरुद्ध सर्वप्रथम असहयोग आंदोलन प्रारंभ किया। ठीक है, देखिए इसमें क्या पूछा है कि जिसके बाद गांधी जी ने असहयोग आंदोलन प्रारंभ किया, यानी असहयोग आंदोलन किसके बाद हुआ। तो देखिए ये साइमन कमीशन कब भारत आया? 1928 में, जबकि असहयोग आंदोलन कब हुआ? 1920 में। तो 1920 से जो पहले होगा वही आंसर होगा। रॉलेट एक्ट कब आया? 1919 में। ठीक है, क्रिप्स मिशन 1942 में और चौरी चौरा हुआ 1922 में। ठीक है, तो 1920 से पहले कौन सा? ये रोलेट एक्ट। रोलेट एक्ट के बाद असहयोग आंदोलन शुरू हुआ था। ये सारे जो ईस्वी है याद रखना है। ठीक है, क्वेश्चन पूछा जाता है साइमन कमीशन का आगमन कब हुआ? 1928 में। रोलेट एक्ट कब हुआ? 1919 में। क्रिप्स मिशन भारत कब आया? 1942 में। चौरी चौरा कांड हुआ 1922 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस भारतीय महिला के नाम पर अमेरिका में एक अंतरिक्ष यान का नाम रखा गया है? तो इसका करेक्ट आंसर है कल्पना चावला के नाम पे अंतरिक्ष यान का नाम रखा है अमेरिका में। ठीक है, अब कल्पना चावला से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन याद रखना है कि अंतरिक्ष में जाने वाला भारतीय महिला कौन थी? पहली भारतीय महिला कल्पना चावला ही थी। ठीक है, और अच्छा भारत का पहला अंतरिक्ष यात्री कौन था? तो वो राकेश शर्मा था। राकेश शर्मा गया था उन्नीस सौ चौरासी में और कल्पना चावला गई थी उन्नीस सौ संतानवे में। तो ये भारतीय पहली महिला है अंतरिक्ष में जाने वाला कल्पना चावला। एक क्वेश्चन ये पूछा जाता है कल्पना चावला की मृत्यु जो हुआ था दुर्घटना में, जिस दुर्घटना में वो उस वो यान का नाम क्या था? तो कोलंबिया था। ठीक है, ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 26 कि देश को चंद्रयान थ्री की सफल लैंडिंग के साथ भारत चंद्रमा पर सॉफ्ट लैंडिंग कराने वाला चौथा देश बन गया, यानी कब सॉफ्ट लैंडिंग चंद्रमा की सतह पर हुआ था? तो ये हुआ था तेईस अगस्त 2023 को। ठीक है, चंद्रमा पर अपना चंद्रयान थ्री कब पहुंचा था? तेईस अगस्त 2023 को। ठीक है, अब यहाँ बोला कि सॉफ्ट लैंडिंग कराने वाला चौथा देश बन गया, तो सॉफ्ट लैंडिंग कराने वाला चंद्रमा पर पहला देश कौन था? तो वो था रूस। ठीक है, ये याद रखना है। और लेकिन एक चीज़, एक क्वेश्चन और याद रखना है कि चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर सफलतापूर्वक सॉफ्ट लैंडिंग करने वाला पहला देश भारत बन गया दक्षिणी ध्रुव पर। ठीक है, ये याद रखना है। अब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि जब चंद्रयान टू जब लॉन्च हुआ था ना, तो चंद्रयान प्रथम कब लॉन्च हुआ, ये क्वेश्चन पूछा गया था। इसलिए आपको चंद्रयान वन टू थ्री कब कब लॉन्च हुआ ये आपको रट के रखना है। ठीक है, चंद्रयान वन आपको बताते हैं, पहले चंद्रयान वन कब लॉन्च हुआ, तो बाईस अक्टूबर 2008 को हुआ था। चंद्रयान टू कब लॉन्च हुआ? चंद्रयान टू हुआ था बाईस जुलाई, बाईस जुलाई 2019 को। ठीक है, और चंद्रयान थ्री कब लॉन्च हुआ? ये हुआ था चौदह जुलाई 2023 को।
14 जुलाई 2023 को। ठीक है, ये चीज़ें पहले याद रखना है कि चंद्रयान वन जो है वो लॉन्च हुआ था 22 अक्टूबर 2008 को, चंद्रयान टू 22 जुलाई 2019 को और चंद्रयान थ्री 14 जुलाई 2023 को। ठीक है, ये याद हो गया। अब एक क्वेश्चन पूछा जाएगा कि चंद्रयान थ्री है ना कहाँ से लॉन्च किया गया। ठीक है, पहला क्वेश्चन देख, कई क्वेश्चन पूछा जाएगा इसलिए हर पॉइंट को याद रखना है। कहाँ से लॉन्च किया गया तो बोल देगा श्रीहरिकोटा से लॉन्च किया गया। आप पूछेगा श्रीहरिकोटा किस राज्य में है तो आंध्र प्रदेश में, ये ध्यान रखना है। कभी ऑप्शन में देगा कहाँ से लॉन्च किया गया तो सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से लॉन्च किया गया, तो वो वही है ना, सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र जो है वो श्रीहरिकोटा में है और श्रीहरिकोटा आंध्र प्रदेश में। ठीक है, अब इंपॉर्टेंट चीज़ ये आपको याद रखना है कि चंद्रयान वन, टू और थ्री ये तीनों है ना सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से लॉन्च किया गया है, यानी श्रीहरिकोटा के सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से लॉन्च किया गया। ठीक है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 24 जुलाई 2023 को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू द्वारा लाइफ टाइम अचीवमेंट के लिए राष्ट्रीय भूविज्ञान पुरस्कार 2022 किसे दिया दिया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर है ये डॉक्टर ओम नारायण भार्गव को राष्ट्रीय भूविज्ञान पुरस्कार 2022 उसे दिया गया है। ठीक है, तो आपको याद रखना है राष्ट्रीय भूविज्ञान पुरस्कार 2022 जो है कि 2023 में किसे मिला, तो ओम नारायण भार्गव को मिला। अब करंट अफेयर से कुछ क्वेश्चन याद रखना है। ठीक है, जैसे कि पहला क्वेश्चन आपको याद रखना है कि 2023 में पहला Govind Swarup life time achievement award किसे मिला, तो जयंत विष्णु कार्लिकर को मिला। ठीक है, जयंत विष्णु कार्लिकर को ये कौन सा मिला, पहला Govind Swarup life time achievement award मिला। ठीक है, और एक क्वेश्चन ये याद रखना है कि नीदरलैंड द्वारा विज्ञान के क्षेत्र में W H O Spinoza prize किसे मिला है, तो भारतीय मूल के है ना प्रोफेसर जोईता गुप्ता को मिला है। क्या मिला है कि नीदरलैंड द्वारा विज्ञान के क्षेत्र में W H O Spinoza prize मिला है इसको। ठीक है, याद रखना है। एक क्वेश्चन याद रखना है कि भारतीय शास्त्रीय कलाओं में योगदान के लिए order of the British Empire ये अवार्ड किसको मिला, तो ये डॉक्टर एम एन नंद कुमार को मिला है। क्या? भारतीय शास्त्रीय कलाओं में योगदान के लिए order of the British Empire पुरस्कार मिला है नंद कुमार को, ये याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत सरकार ने किस वर्ष तक देश से कालाजार को खत्म करने का लक्ष्य जो है निर्धारित है, तो इसका करेक्ट आंसर है 2023 तक है। ठीक है, अब यहाँ इस टाइप के दो तीन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन याद रखना है। भारत का मलेरिया उन्मूलन का लक्ष्य कब तक है, तो 2030 तक है, याद रखना है। और शून्य कार्बन उत्सर्जन का लक्ष्य भारत का कब तक है, तो 2070 तक है। तो ये सारे चीज़ें याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि थॉमस कप किस खेल से संबंधित है, तो इसका करेक्ट आंसर है बैडमिंटन से संबंधित है। कौन सा कप किससे संबंधित है, इस टाइप के क्वेश्चन पूछा जाता है। इसलिए एक हो गया थॉमस कप, एक है नारंग कप, एक है चड्डा कप, ये तीनों बैडमिंटन से संबंधित है, ठीक है। अच्छा, 2023 का जो थॉमस कप खिताब किसने जीता? तो भारत ने जीता इंडोनेशिया को हराकर, ठीक है। 2023 का थॉमस कप खिताब भारत ने जीत लिया, ठीक है। इंडोनेशिया का राष्ट्रीय खेल क्या है? तो बैडमिंटन ही है, इसे याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जून 2023 में रिसर्च एंड एनालाइसिसिंग एनालिसिस विंग के प्रमुख यानी रॉ के प्रमुख किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर है रवि सिन्हा को नियुक्त किया रॉ का प्रमुख, ठीक है। अब यहाँ दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। जैसे एक क्वेश्चन है धर्मो रक्षति रक्षितः, ये किस संस्था का आदर्श वाक्य है? धर्मो रक्षति रक्षितः ये किस संस्था का आदर्श वाक्य है? तो आपको याद रखना है ये रॉ का आदर्श वाक्य है, ठीक है। रिसर्च एंड एनालिसिस विंग का आदर्श वाक्य है धर्मो रक्षति रक्षितः, मतलब अगर आप धर्म की रक्षा करते हैं तो धर्म आपकी रक्षा करता है, ठीक है। एक क्वेश्चन कंफ्यूजन वाला है जिसमें कंफ्यूजन होता है, कई स्टूडेंट कंफ्यूजन हो जाता है। अब जैसे धर्मो रक्षति रक्षता अगर पूछे तो डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट टिक कर देता है, लेकिन नहीं, सुप्रीम कोर्ट का आदर्श वाक्य अलग है, उसका है यतो धर्मः ततो जयः, ठीक है। यतो धर्म ततो जय, यानी जहाँ धर्म है वहाँ जीत है, ये सुप्रीम कोर्ट का आदर्श वाक्य है, ठीक है। ध्यान रखना है, कंफ्यूजन नहीं होना है। धर्मो रक्षति रक्षता ये रो का आदर्श वाक्य है। ऐसे भी रिलेट करना है, देखिए रो रो आ रहा है ना इसमें, रक्षति रक्षता तो रो का है वो, ठीक है, रक्षति रक्षता रो का है, और यतो धर्म ततो जय ये सुप्रीम कोर्ट का आदर्श वाक्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विश्व का सर्वाधिक घनी आबादी वाला प्रदेश है, तो इसका करेक्ट आंसर है दक्षिण पूर्व एशिया, ठीक है। अच्छा, विश्व की सर्वाधिक आबादी वाला महादेश कौन सा है? तो वो एशिया महादेश है। अब विश्व का सर्वाधिक आबादी वाला देश वो भारत बन गया। देखिए यूएन का रिपोर्ट अभी ताज़ा रिपोर्ट आया है अप्रैल 2023 के अनुसार भारत के सबसे अधिक जनसंख्या वाला देश भारत बन गया है, ठीक है। और एक क्वेश्चन ये पूछा, याद रखना आपको, सर्वाधिक जनसंख्या वाला राज्य कौन सा? यूपी। सबसे कम जनसंख्या वाला राज्य सिक्किम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय वन सर्वेक्षण का मुख्यालय कहाँ है? तो इसका करेक्ट आंसर है ये देहरादून में है, ठीक है। भारतीय वन सर्वेक्षण का मुख्यालय देहरादून में है। कुछ मुख्यालय पूछा जाता है, कुछ आपको याद रखना है, रिवाइज कर लेना। जैसे आलू अनुसंधान केंद्र कहाँ है? तो शिमला में। चावल अनुसंधान केंद्र कटक में, तंबाकू राजमुंदरी में, और नमक, नमक अनुसंधान वो है भावनगर गुजरात में, और लाख अनुसंधान केंद्र कहाँ है? वो रांची में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जब पवन पृथ्वी के घूर्णन के कारण अपनी दिशा बदल लेती है तो निम्नलिखित में से इसे किस नाम से पुकारते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ये भू विक्षेपी पवन इसे कहा जाता है, ठीक है। एक क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि लोएस का मैदान है ना किसके द्वारा निर्मित होता है? तो पवन द्वारा निर्मित होता है, ये ध्यान रखना है। एक क्वेश्चन ये पूछा जाता है भारत में सर्वाधिक वर्षा किस मानसून के कारण होता है? तो दक्षिणी पश्चिमी मानसून के कारण होता है, ठीक है। भारत में सर्वाधिक वर्षा कहाँ होता है? वो विश्व में भी सर्वाधिक वर्षा वहीं होता है, मासिनराम मेघालय में। अच्छा, भारत में सबसे कम वर्षा कहाँ होता है? तो लद्दाख की राजधानी लेह में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भूमध्य रेखा पर एक डिग्री अक्षांश की दूरी होती है, तो ये 111 किलोमीटर के आसपास होता है, ठीक है। तो इसका आंसर हो गया सी। अब यहाँ पर कुछ क्वेश्चन याद रखना है कि अक्षांशों की दूरी हो गया एक डिग्री में हो गया 111 किलोमीटर, और दो देशांतर के बीच अधिकतम दूरी कितना होता है? एक सौ ग्यारह दशमलव तीन दो किलोमीटर, ठीक है, एक सौ ग्यारह दशमलव तीन दो किलोमीटर। अब है कि एक क्वेश्चन आता है कि ग्लोब पर अक्षांश रेखाओं की संख्या कितनी है? तो एक सौ उन्यासी है, अक्षांशों की संख्या एक सौ उन्यासी है, कहीं आपको एक सौ अस्सी भी देगा, ठीक है, लेकिन एक सौ उन्यासी और ध्रुव, ध्रुव का जो दो बिंदु है उसको मिला दिया जाता है तो एक सौ इक्यासी हो जाता है, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। तो अक्षांशों की संख्या एक सौ उन्यासी है और देशांतरों की संख्या कितनी है? तीन सौ साठ है, ठीक है। एक क्वेश्चन आता है कि अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा किसे माना जाता है? तो एक सौ अस्सी डिग्री मध्याह्न रेखा को अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा माना गया, ठीक है। अच्छा, एक देशांतर, एक डिग्री देशांतर के बीच का समय का अंतराल कितना होता है? तो चार मिनट का होता है, ये याद रखना है, ठीक है। एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि गुरुत्व, गुरुत्वीय त्वरण यानी स्मॉल जी का जो गुरुत्वाकर्षण बल का मान होता है, जो स्मॉल जी का मान अधिकतम कहाँ होता है? तो ध्रुवों पर होता है, और न्यूनतम कहाँ होता है? भूमध्य रेखा पर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्लानिंग एंड द पुअर पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसका करेक्ट आंसर है प्लानिंग एंड द पुअर पुस्तक के लेखक है ये B S Minhas. Planning and the poor पुस्तक के लेखक है बी एस मिन्हास, ठीक है। अब यहाँ कुछ इंपॉर्टेंट बुक है, जैसे गरीबी और अकाल पुस्तक के लेखक कौन है? Amartya Sen. The idea of justice के लेखक कौन है? तो अमर्त्य सेन है, ठीक है। दो पुस्तक हो गया, गरीबी और अकाल और the idea, the idea of justice के लेखक कौन है? अमर्त्य सेन है, ठीक है। एक क्वेश्चन है कि अगेंस्ट द स्ट्रीम, ठीक है, और एक क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि एशियन ड्रामा, ये दोनों के लेखक है गुन्नार मिर्डल, ठीक है, गुन्नार मिर्डल, गुन्नार मिर्डल, ये किसका किसका? अगेंस्ट द स्ट्रीम और एशियन ड्रामा के लेखक है गुन्नार मिर्डल। और एक क्वेश्चन याद रखना है, a tale of two cities के लेखक है चार्ल्स डिकेंस। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विश्व बैंक, जिसे अंतर्राष्ट्रीय पुनर्निर्माण तथा विकास बैंक भी कहा जाता है, इसका मुख्यालय कहाँ है? तो विश्व बैंक का मुख्यालय वाशिंगटन डीसी में। देखिए, विश्व बैंक का मुख्यालय और आईएमएफ का मुख्यालय, दोनों का मुख्यालय है वाशिंगटन डीसी में। इसे रिलेट ऐसे कर लीजिए, विश्व बैंक ये भी मुद्रा से रिलेटेड है और आईएमएफ यानी कि अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष वो भी मुद्रा से, तो दोनों पैसा वाला जो मेन मेन है उसका मुख्यालय वाशिंगटन डीसी में है, ठीक है। एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि किस सम्मेलन द्वारा, जैसे कि वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ का स्थापना जो है ना किस सम्मेलन के द्वारा किया गया था? तो ये ब्रेटन वुड्स सम्मेलन के तहत इसका स्थापना हुआ था दोनों का, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 24 अगस्त 2023 को शतरंज विश्व कप के फाइनल में भारत के रमेश बाबू प्रज्ञानंद को किस देश के खिलाड़ी द्वारा पराजित किया गया? तो इसका करेक्ट आंसर है नॉर्वे के खिलाड़ी द्वारा ये रमेश बाबू जी पराजित हो गए थे, ठीक है। अब यहाँ पर क्या याद रखना है कि भारत के पहले ग्रैंड मास्टर कौन है? तो विश्वनाथन आनंद है, ठीक है। वर्तमान में भारत के नंबर वन शतरंज खिलाड़ी कौन है? डी गुकेश है। शतरंज खेल का आविष्कार किस देश को माना जाता है? तो भारत को माना जाता है, ठीक है। और राजीव गांधी खेल रत्न के पहले प्राप्तकर्ता कौन थे? तो विश्वनाथ आनंद ही थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 11-12 जनवरी को, यानी करंट अफेयर से क्वेश्चन है, 2023 के बीच विधानसभाओं के अध्यक्षों, अध्यक्षों का अखिल भारतीय सम्मेलन का आयोजन किस शहर में हुआ था? तो इसका करेक्ट आंसर है ये जयपुर में हुआ था, ठीक है। अब एक क्वेश्चन इसी तरह करंट अफेयर में याद रखना है कि अगस्त 2023 को पहला डब्ल्यू एच ओ यानी विश्व स्वास्थ्य संगठन एवं आयुष मंत्रालय भारत सरकार द्वारा पारंपरिक चिकित्सक वैश्विक शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित हुआ? तो गांधीनगर में हुआ था, ये याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है तो थर्टी नाइन, थर्टी नाइन में है कि अजय टू योगी आदित्यनाथ पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसका करेक्ट आंसर है ये शांतनु गुप्ता है। अजय टू योगी आदित्यनाथ यानी अजय से योगी आदित्यनाथ बना, यानी कि योगी आदित्यनाथ का बचपन का नाम क्या था? तो इसका नाम था अजय सिंह बिष्ट, ठीक है। तो इसके लेखक कौन हो गए? शांतनु गुप्ता। एक क्वेश्चन है रिफ्लेक्शंस पुस्तक के लेखक कौन है? रिफ्लेक्शन पुस्तक का लेखक है नारायणन बाघुल, ठीक है। और वार एंड वुमेन पुस्तक के लेखक कौन है? तो M A Hasan, doctor M A Hasan है। वार एंड वुमेन पुस्तक के लेखक है M A Hasan. Next question है कि शतरंज में पहली भारतीय महिला ग्रैंड मास्टर कौन है? तो इसका करेक्ट आंसर है ये एस विजय लक्ष्मी है, ठीक है, एस विजय लक्ष्मी है। एक क्वेश्चन आता है ना विजय लक्ष्मी से ही, जो पुराना क्वेश्चन है कि यूएनओ का पहली महासचिव महिला कौन बने? तो विजया लक्ष्मी पंडित बनी थी, ठीक है। तो कन्फ्यूजन नहीं होना है यहाँ। तो भारतीय पहली भारतीय महिला ग्रैंड मास्टर हो गया विजय लक्ष्मी। और एक क्वेश्चन याद रखना है, विश्व के नंबर वन शतरंज खिलाड़ी कौन है? तो मैग्नस कार्लसन है। एक क्वेश्चन करंट में याद रखना है कि अक्टूबर 2023 में किस भारतीय शतरंज खिलाड़ी ने जो विश्व के नंबर वन खिलाड़ी मैग्नस कार्लसन को हराया? तो कार्तिकेयन मुरली, ये याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सूफी संप्रदाय का उद्भव हुआ था, तो इसका करेक्ट आंसर है इस्लाम से हुआ था, ठीक है, इस्लाम से हुआ था। इस्लाम धर्म के संस्थापक कौन है? हजरत मुहम्मद है। अच्छा, बौद्ध धर्म के संस्थापक कौन है? तो गौतम बुद्ध है। सिख धर्म के संस्थापक कौन है? तो गुरु नानक है। और एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि भारत में चिश्ती संप्रदाय का संस्थापक कौन है? तो मोइनुद्दीन चिश्ती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आर्थिक दृष्टि से एक पिछड़े देश की विशेषता है, तो क्या है इसकी विशेषता? आर्थिक दृष्टि से एक पिछड़े देश की, तो प्रति व्यक्ति निम्न आय, ये भी सही है, निम्न मृत्यु दर, ये भी सही है, और उच्च साक्षरता, उच्च निरक्षरता, हाँ तो ये भी सही है, यानी उपर्युक्त सभी सही है, पिछड़े देश की विशेषता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बांसदा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है, किस राज्य में है? तो ये है गुजरात में। बांसदा राष्ट्रीय उद्यान गुजरात में। गिर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? वो भी गुजरात में। दुधवा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? उत्तर प्रदेश में है। और भद्रा और सोमेश्वर वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ है? तो कर्नाटक में है। याद रखना, भद्रा और सोमेश्वर वन्यजीव अभ्यारण्य कर्नाटक में है। बोरी बेली वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ है? महाराष्ट्र में। अबोहर वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ है? पंजाब में। अबोहर पंजाब में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस देश का झंडा दोहरे त्रिभुज के रूप में है? तो इसका करेक्ट आंसर है नेपाल का झंडा जो है ना दोहरे त्रिभुज के रूप में है। नेपाल की राजधानी कहाँ है? काठमांडू। नेपाल की मुद्रा रुपया। नेपाल का संसद का नाम क्या है? राष्ट्रीय पंचायत। बांग्लादेश की राजधानी कहाँ है? ढाका। बांग्लादेश की मुद्रा क्या है? टका। भूटान की राजधानी थिम्पू। और भूटान की मुद्रा क्या है? नगुलट्रम। ये सब काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस टाइप के क्वेश्चन बिहार के एग्जाम में पूछा जाता है, तो इसलिए याद रखना आपको। क्यूबा की राजधानी कहाँ है? हवाना। <clears throat> और क्यूबा की मुद्रा क्या है? पेसो। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अष्ट छाप की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो इसका करेक्ट आंसर है आचार्य विट्ठलनाथ के द्वारा अष्ट छाप की स्थापना की गई। गुरु नानक जी किसके संस्थापक है? सिख धर्म के संस्थापक है, ठीक है। सूरदास से क्वेश्चन याद रखना ये कि सूर सागर नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो सूरदास है, ठीक है। और ये कृष्णदास जी है ना, ये भी अष्टछाप से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बिहार से उड़ीसा और झारखंड कब अलग हुआ? तो इसका करेक्ट आंसर है कि उड़ीसा से अलग हुआ था, बिहार से उड़ीसा अलग हुआ उन्नीस सौ छत्तीस में, झारखंड अलग हुआ दो हज़ार ईस्वी में। तो आंसर हो गया सी, ठीक है। अब यहाँ पर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो एग्जाम में पूछा जाता है कि बंगाल से बिहार कब अलग हुआ था? तो बाईस मार्च उन्नीस सौ बारह में हुआ था। तो बिहार की स्थापना कब हुआ? बाईस मार्च उन्नीस सौ बारह को हुआ था, ठीक है। बिहार दिवस कब मनाया जाता है? बाईस मार्च से मनाया जाता है, बाईस मार्च को, ठीक है। और जब भी आपके सामने बाईस तारीख वाला कोई भी क्वेश्चन आए तो बाईस से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफ़ी इंपॉर्टेंट जो एग्जाम में पूछा जाता है, वो सबको एक साथ रिवीजन करना है। जैसे बाईस मार्च, बाईस अप्रैल, बाईस मई, ये तीनों इंपॉर्टेंट है। बाईस मार्च को मनाया जाता है बिहार दिवस और विश्व जल दिवस। बाईस अप्रैल को क्या मनाया जाता है? विश्व पृथ्वी दिवस। बाईस मई को विश्व जैव विविधता दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बिहार में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के नेता बाबू कुंवर सिंह का देहांत कब हुआ? तो इसका करेक्ट आंसर है ये 26 अप्रैल अठारह सौ अंठावन में हुआ था, ठीक है। बाबू कुंवर सिंह से कई क्वेश्चन पूछा जाता है। बाबू कुंवर सिंह कहाँ के जमींदार थे? जगदीशपुर के थे। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में बिहार से नेतृत्व किसने किया था? तो कुंवर सिंह ने ही किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बहाबी आंदोलन का मुख्य केंद्र था, तो पटना था इसका, ठीक है। कुछ क्वेश्चन ऐसे है ना कि जो कि विद्रोह हुआ वो डायरेक्ट पूछा जाता है कि वहाँ कहाँ पर हुआ था ये विद्रोह, ठीक है। तो वो क्वेश्चन याद रखना है आपको। पहले तो याद रखिए पटना में जो बहाबी आंदोलन के मुख्य नेता कौन था, तो इनायत अली और विलायत अली था, ठीक है। अब यह है कि मोपाला विद्रोह कहाँ हुआ? मोपाला विद्रोह हुआ केरल में। पागलपंथी विद्रोह कहाँ हुआ? बंगाल में। संथाल विद्रोह कहाँ हुआ? झारखंड में। कूका विद्रोह कहाँ हुआ? पंजाब में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन कर्नाटक संगीत, कर्नाटक संगीत की त्रिमूर्ति में से एक है? तो इसका करेक्ट आंसर है ये त्यागराज जो है कर्नाटक संगीत की त्रिमूर्ति में से एक है। अब एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है कि तमिलनाडु की एक भारतीय कर्नाटक गायिका, तमिलनाडु की एक भारतीय कर्नाटक गायिका एम एस सुब्बुलक्ष्मी का जन्म कहाँ हुआ? तो ये हुआ मदुरई में। मदुरई कहाँ? तमिलनाडु में, ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बिहार राज्य के किस जिले का जनसंख्या घनत्व सबसे अधिक है? तो शिवहर का जनसंख्या घनत्व सबसे अधिक है, ठीक है। अब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो पूछा जाता है, सर्वाधिक फल उत्पादक वाला जिला कौन सा है? तो मुजफ्फरपुर है। रामसर साइट जो है बिहार में एकमात्र रामसर साइट कौन सा है? कांवर झील है। किस जिले में है? बेगूसराय में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यदि चंद्रमा पर बम विस्फोट हो तो उसकी आवाज़ पृथ्वी पर कितने समय बाद सुनाई देगी? तो इनमें से क्यों कोई नहीं, क्योंकि चंद्रमा पर वायुमंडल नहीं होने के कारण ये आवाज़ नहीं सुनाई देगी, ये ध्यान रखना है, आवाज़ नहीं सुनाई देगी। अब एक चीज क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि चंद्रमा पर जो पृथ्वी पर किसी वस्तु के वजन का कितना होता है? तो एक बट्टा छः होता है, ये याद रखना है। अच्छा, पृथ्वी का एकमात्र प्राकृतिक उपग्रह कौन सा है? तो चंद्रमा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जल की कठोरता किसके कारण होती है? तो इसका करेक्ट आंसर है C A H C O three two, ठीक है, इसके कारण जल की कठोरता होती है। जल की वो अस्थायी कठोरता उबालने से दूर हो जाता है, ये ध्यान रखना है। एक क्वेश्चन आता है कि जम्मू समुद्री जल के लवणता का कारण क्या है? तो एन ए सी एल है, ठीक है, सोडियम क्लोराइड। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय रक्षा मंत्रालय द्वारा इंटरनेट से जुड़े सभी कंप्यूटरों के माइक्रोसॉफ्ट ऑपरेटिंग सिस्टम को हटाकर कौन सा नया स्वदेश में विकसित विंडोज के साथ बदलने का फैसला किया है? तो इसका करेक्ट आंसर है माया। माया नामक जो है ना विंडो से बदला जाएगा किसको? कंप्यूटर के माइक्रोसॉफ्ट ऑपरेटिंग सिस्टम को, ठीक है, ये ध्यान रखना है। माइक्रोसॉफ्ट के संस्थापक कौन है? तो बिल गेट्स है, ठीक है। माइक्रोसॉफ्ट का वर्तमान में सीईओ कौन है? सत्य नडेला। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पीतल एक मिश्र धातु है जबकि वायु एक क्या है? तो वायु भी एक मिश्रण है, ये ध्यान रखना है।
देखिए कोई निश्चित अनुपात में मिलता है तो वो यौगिक कहलाता है, और कोई उसका अनुपात नहीं रहता है, कोई भी अनु निश्चित अनुपात नहीं रहता है तो वो मिश्रण होता है, ठीक है। दो या दो से अधिक पदार्थों का निश्चित अनुपात यौगिक होता है और अनिश्चित अनुपात मिश्रण कहलाता है, ठीक है। अब पीतल किसका मिश्रण है, ये क्वेश्चन आता है, पीतल किसका मिश्रण है, तो पीतल है तांबा और जिंक का मिश्रण है ना, तांबा और जिंक का, इसे याद रखना कैसे, पिताजी है ना, पीतल किसका मिश्रण है, तांबा और जिंक का। एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि कांसा किसका मिश्रण है, तो कांसा है टीन और तांबा का मिश्रण है, तो इसे याद रखना काटता है ना, कांसा किसका, तांबा, टीन और तांबा का मिश्रण है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 55, इंसुलिन की कमी के कारण होने वाला रोग है, तो इंसुलिन की कमी से कौन सा रोग होता है, मधुमेह यानी डायबिटीज, डायबिटीज रोग होता है। अब एक क्वेश्चन डायरेक्ट आता है कि इंसुलिन का स्राव कहाँ से होता है, तो इंसुलिन का स्राव अग्नाशय से होता है, ये ध्यान रखना है। इंसुलिन का खोज किसने किया, बेटिंग एवं बेस्ट ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस ताप पर एच टू ओ का घनत्व अधिकतम होता है, तो इसका करेक्ट आंसर है उनचालीस दशमलव दो डिग्री फॉरेनहाइट पर जल का घनत्व अधिकतम होता है। जल का घनत्व अधिकतम होता है कितने डिग्री सेल्सियस पर, तो चार डिग्री सेल्सियस पर, ठीक है। इसी को फॉरेनहाइट में बदला है तो उनचालीस दशमलव दो डिग्री फॉरेनहाइट आया। देखिए क्वेश्चन में ना कभी एग्जाम में पूछ लिया जाएगा आपसे कि सेल्सियस में आपको दे देगा पचास डिग्री सेल्सियस है तो इससे फॉरेनहाइट में कितना होगा, तो आपको ये फॉर्मूला है आप नोट कर लीजिए, इससे क्वेश्चन आता है, ठीक है। सी माइनस जीरो बटा पाँच बराबर एफ यानी फॉरेनहाइट माइनस बत्तीस बटा नौ बराबर के यानी केल्विन माइनस केल्विन माइनस दो सौ तिहत्तर बटा पाँच, ठीक है। इससे क्या है, आप कोई भी क्वेश्चन किसी भी प्रकार के पूछेगा तो आप एक दूसरे में बदल सकते हैं, ठीक है, ये इसको नोट कर लीजिए। एक क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि कितने डिग्री सेल्सियस पर सेल्सियस और फॉरेनहाइट का पैमाना सेम होता है, बराबर होता है, तो माइनस चालीस डिग्री सेल्सियस पर क्या होता है, सेल्सियस और फॉरेनहाइट का मान बराबर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नांकित में से कौन स्तनधारी नहीं है, तो इसका करेक्ट आंसर है ये मगरमच्छ जो है स्तनधारी नहीं है, ठीक है। और एक क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि विश्व का सबसे बड़ा जो प्राणी कौन सा है, ब्लू व्हेल है। विश्व का सबसे बड़ा स्तनधारी प्राणी में पूछे तो ब्लू व्हेल है। भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव कौन सा है, तो गंगा डॉल्फिन है का। भारत का राष्ट्रीय पक्षी मोर है। भारत का राष्ट्रीय पशु कौन सा है, तो बाघ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित विद्युत चुंबकीय तरंगों में से किसकी तरंगदैर्घ्य अधिकतम होती है, तो इसका करेक्ट आंसर है अवरक्त किरणों की तरंगदैर्घ्य सबसे अधिक होती है। अवरक्त किरण से एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है कि टीवी कंट्रोल में प्रयोग की जाने वाली तरंगे कौन सा है, तो वो अवरक्त किरण ही होता है, ठीक है, ये ध्यान रखना है। अच्छा, सबसे अधिक तरंगदैर्घ्य किस रंग का होता है, तो लाल रंग का होता है, सबसे कम बैंगनी रंग का। नेक्स्ट क्वेश्चन है अश्रु गैस का रासायनिक नाम क्या है, तो इसका नाम है क्लोरो एसिटोफिनोन, ठीक है, अल्फा क्लोरो एसिटोफिनोन अश्रु गैस का रासायनिक नाम है।
अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज़ ये पूछा जाता है कि हंसाने वाली गैस का नाम क्या है, तो नाइट्रस ऑक्साइड है, ठीक है, N two O nitrous oxide है हंसाने वाली गैस का नाम। हंसाने वाली गैस का खोज किसने किया, तो प्रिस्टले ने किया। ऑक्सीजन की खोज किसने किया, प्रिस्टले ने किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि किसी लेंस का आधा भाग काले कागज से ढक दिया जाए तो उसके द्वारा उत्पन्न प्रतिबिंब कैसा होगा, तो उसकी चमक कम हो जाएगी, ये ध्यान रखना है, ठीक है। अच्छा, यहाँ पर लेंस की बात आई, लेंस से दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमेशा याद रखना है, रिवीजन करते रहना है कि दूरदृष्टि दोष को दूर करने के लिए किस लेंस का प्रयोग किया जाता है और निकट दृष्टि दोष को दूर करने के लिए किस लेंस का प्रयोग किया जाता है। तो देखिए, दूर को दूरदृष्टि इसमें दो लेटर है तो इसमें तीन लेटर वाला लेंस चढ़ाएंगे, यानी उत्तल, उत्तल लेंस से ठीक किया जाएगा। इसमें तीन लेटर है तो चार लेटर वाले लेंस से इसे ठीक करेंगे, अवतल, ठीक है, ऐसे याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मानव नेत्र के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है, तो इसका करेक्ट आंसर है नेत्र का लेंस रेटिना पर प्रकाश केंद्रित करता है, ठीक है, ये ध्यान रखना है। मानव नेत्र के संबंध में सही है कि नेत्र का लेंस जो है ना रेटिना पर प्रकाश केंद्रित करता है। अब यहाँ से कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है, जैसे नेत्रदान में मनुष्य आँख का कौन सा भाग दान करता है, तो कॉर्निया को दान करता है, ठीक है। आँख में प्रवेश करने वाली प्रकाश की मात्रा को नियंत्रित कौन करता है, तो आइरिस करता है, ये ध्यान रखना है। रतौंधी किस विटामिन की कमी से होता है, विटामिन ए के कमी से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस सूचक के कारण सूचक के साथ बेकिंग सोडा का विलयन मिलाने पर हरा रंग प्राप्त होगा, तो इसका करेक्ट आंसर है चाइना रोज, यानी कि चाइना रोज सूचक के साथ बेकिंग सोडा का विलयन मिलाने पर हरा रंग प्राप्त होगा, तो ये ध्यान रखना है। और एक क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि बेकिंग सोडा का रासायनिक नाम क्या है, तो बेकिंग सोडा का रासायनिक नाम हो गया सोडियम बाइकार्बोनेट, ठीक है, जिसे खाने वाला सोडा भी कहते हैं, सोडियम बाइकार्बोनेट, यानी कि इसका जो सूत्र होता है N A H C O three, ठीक है। बेकिंग सोडा का रासायनिक नाम है, यानी खाने वाला सोडा का रासायनिक नाम है सोडियम बाइकार्बोनेट। देखिए बेकिंग बाय, कोई भी चीज़ बाय बाय करके खाते हैं, बाय हमने खरीदना, बाय करके खाते हैं तो उससे रिलेट कर लीजिए। खाने वाला सोडा बाइकार्बोनेट, सोडियम बाइकार्बोनेट, और धोवन सोडा होता है सोडियम कार्बोनेट, सिंपल है ना, धोवन सोडा सोडियम कार्बोनेट, उसका सूत्र क्या होता है N A two C O three, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ब्लू बेबी सिंड्रोम निम्नलिखित में से किसके कारण होता है, तो इसका करेक्ट आंसर है ये मिथोमोग्लोबिन के कारण होता है, ब्लू बेबी सिंड्रोम मिथोमोग्लोबिन के कारण होता है, ठीक है। अब यहाँ इस टाइप के क्वेश्चन कुछ पूछा जाता है, पहले तो ये याद रखिए ब्लू बेबी सिंड्रोम किसके कारण होता है, एक नाइट्रेट, नाइट्रेट लवण के कारण होता है, ठीक है, ये ध्यान रखना है।
ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? तो इसका करेक्ट आंसर है मानव शरीर में आयोडीन की कमी से एनीमिया रोग होता है, ये गलत है, क्योंकि एनीमिया जो रोग है ना ये क्या आता है, आयरन की कमी से होता है, ठीक है। और आयोडीन की कमी से कौन सा रोग होता है, घेंघा रोग होता है। ये दोनों क्वेश्चन पूछा जाता है कि किसकी कमी से एनीमिया होता है, तो आयरन की कमी से, और आयोडीन की कमी से कौन सा रोग होता है, घेंघा रोग होता है, याद रखना है। और दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो बार बार रिपीट होता है कि मीना माता किसके विषाक्तता के कारण होता है, तो मीना माता पारा के कारण होता है, और इटाई इटाई कैडमियम के कारण होता है। तो इसको रिलेट कर लीजिए, कंफ्यूजन ना हो। इटाई इटाई कैडमियम, देखिए इटाई टो आ रहा है, उसमें डो आ रहा है, इटाई इटाई कैडमियम के कारण, और मीना माता पारा के कारण। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि साबुन को जल में घोलने पर जल के पृष्ठ तनाव पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो इसका करेक्ट आंसर है पृष्ठ तनाव क्या घट जाता है। देखिए किसी में भी अशुद्धि मिलाने पर क्या पृष्ठ तनाव उसका घटता है, ठीक है, ये ध्यान रखना है। और एक क्वेश्चन जो पूछा जाता है कि वर्षा की बूंदें गोलाकार होता है किसके कारण, तो पृष्ठ तनाव के कारण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि M G two P two और ओ सेवन में पी की ऑक्सीकरण संख्या है, तो इसका करेक्ट आंसर है प्लस फाइव है, ठीक है। एम जी यानी मैग्नीशियम, मैग्नीशियम की परमाणु संख्या कितना है, पंद्रह। पी यानी फास्फोरस, फास्फोरस की परमाणु संख्या, सॉरी मैग्नीशियम की परमाणु संख्या हुआ बारह, ठीक है, और फास्फोरस का है पंद्रह, और ओ यानी ऑक्सीजन की परमाणु संख्या है आठ। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटी सेवन, ऊर्जा के एक आदर्श पिरामिड में यदि हरे पौधे द्वारा 500 जूल सौर ऊर्जा ग्रहण की जाती है तो केवल डैश पौधों द्वारा अवशोषित करके रखी जाएगी और बाकी पर्यावरण में लुप्त हो जाएगी। तो कितना रखा जाएगा? जैसे हरे पौधे द्वारा 500 जूल अवशोषित किया, ठीक है, तो सौर ऊर्जा ग्रहण करती है, तो उसके पास कितना रहेगा? पूछा कि केवल इतना पौधों द्वारा अवशोषित होगा और बाकी जो है पर्यावरण में लुप्त हो जाएगी। तो एक याद करिए जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है सिद्धांत और उससे पूछा भी जाता है क्वेश्चन कि ऊर्जा का है ना दशांश नियम, वो किसने दिया था? लिंडमैन ने दिया था, ठीक है। ऊर्जा का दस प्रतिशत नियम, उसमें क्या होता है, क्वेश्चन पूछा जाता है कि एक पोषी स्तर से दूसरे पोषी स्तर में ऊर्जा का कितना प्रतिशत स्थानांतरण होता है, तो दस प्रतिशत स्थानांतरण होता है, ठीक है। दस प्रतिशत नियम किसने दिया? तो लिंडमैन ने दिया। ये दोनों क्वेश्चन है ना पूछा जाता है, ठीक है। ऊर्जा का दशांश नियम, नियम किसने दिया? लिंडमैन ने दिया। इसमें क्या होता है, एक पोषी स्तर से यानी खाद्य श्रृंखला में एक पोषी स्तर से दूसरे पोषी स्तर में ऊर्जा का केवल दस प्रतिशत स्थानांतरण होता है, ठीक है। तो दस प्रतिशत अगर स्थानांतरण हुआ तो देखिए क्या पाँच सौ जूल ये ग्रहण किया, तो पाँच सौ जूल का दस प्रतिशत अगर निकालेंगे तो कितना होगा, दो शून्य से एक ये और एक ये चला गया, तो पचास जूल रहेगा उसके पास, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाता है, डी। लेकिन बुक में इसका आंसर दिया हुआ है बुक में दिया हुआ है इसका आंसर सी, ठीक है, लेकिन मेरे हिसाब से इसका आंसर डी होना चाहिए। आपको क्या लगता है? अगर आपको कंफर्म कुछ मालूम है तो आप कमेंट में जरूर लिखिएगा, ठीक है, क्योंकि ऊर्जा का जो दशांश नियम के अनुसार इसका आंसर डी होगा, यानी कि 50 जूल इसके पास रहेगा, 10% ही रहेगा, स्थानांतरित होता है, बाकी सब लुप्त हो जाती है, ठीक है। तो 50 जूल पौधों द्वारा अवशोषित करके रखी जाएगी, बाकी पर्यावरण में लुप्त हो जाएगी। यहाँ दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको याद रखना है कि एक पोषी स्तर से दूसरे पोषी स्तर में ऊर्जा का कितना प्रतिशत स्थानांतरण होता है, तो 10%। ऊर्जा का 10% का नियम किसने दिया, तो लिंडमैन ने दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक ट्रांसफार्मर मुख्यतः बदलता है, तो इसका करेक्ट आंसर है वोल्टेज को बदलता है। ट्रांसफार्मर क्या है? वोल्टेज को बदलता है। ट्रांसफार्मर किस सिद्धांत पर कार्य करता है, तो अन्योन्य प्रेरण के सिद्धांत पर कार्य करता है। ट्रांसफार्मर की खोज किसने किया? ओटो ब्लाथी ने किया, ओटो ब्लाथी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्राकृतिक रबर किसका बहुलक है, तो इसका करेक्ट आंसर है ये आइसोप्रीन का बहुलक है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जो है प्राकृतिक रबर आइसोप्रीन का बहुलक है। अच्छा, मानव निर्मित प्रथम कृत्रिम रेशा कौन है, तो नायलॉन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक साधारण अस्थायी ऊतक है, तो इसका करेक्ट आंसर है ये मृदुतक यानी पेरेन्काइमा जो है ये साधारण अस्थायी ऊतक है। अब यहाँ जैसे जाइलम है ना, जाइलम से क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि पौधों में जो है जड़ों से पत्तियों तक शाखाओं में उसका जल का वहन कौन करता है, तो जल का परिवहन करता है जाइलम, ठीक है, इसे याद रखना है, जल जाइलम। और भोजन का परिवहन कौन करता है, भोजन का करता है फ्लोएम, ठीक है। तो इसे याद कैसे रखना है, भोजन को यहाँ बोलना है फूड, फूड में होता है भोजन, तो ऐसे याद रखना है, जल जाइलम और फूड फ्लोएम, यानी कि फूड यानी भोजन का परिवहन कौन करता है, फ्लोएम, जल जाइलम फूड फ्लोएम, ऐसे याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उच्च स्तर भाषा के स्रोत कूट को पंक्ति दर पंक्ति मशीन कूट में बदल देने वाले अनुवादक प्रोग्राम को क्या कहते हैं, तो इसे कंपाइलर कहा जाता है, ठीक है, कंपाइलर कहा जाता है। यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है, यूएसबी का फुल फॉर्म क्या होता है, ठीक है, तो याद रखना है यूनिवर्सल सीरियल बस, ठीक है, यहाँ कंफ्यूजन हो जाता है बस होगा कि नहीं होगा, ठीक है, तो इसलिए याद रखना है यूनिवर्सल सीरियल बस ही होता है, ठीक है, यूएसबी का फुल फॉर्म। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यदि लाल फूल को हरे शीशा में देखें तो ये कैसा दिखता है, तो इसका करेक्ट आंसर है ये काला दिखता है, ठीक है। अच्छा, प्राथमिक रंग कौन सा है, तो प्राथमिक रंग है नीला, हरा और लाल। प्राथमिक रंग है नीला, हरा और लाल, इसे याद रखना निहाल, ठीक है, निहाल यानी नीला हरा लाल, ठीक है, प्राथमिक रंग है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि माइकलसन मोरले प्रयोग आधार बना था, तो इसका करेक्ट आंसर है ईथर परिकल्पना के पतन का आधार बना था। क्या? माइकलसन मोरले का प्रयोग ईथर परिकल्पना के पतन का आधार बना था। एक डायोड क्या होता है, इसका करेक्ट आंसर है कि केवल एक दिशा में चालन करता है। एक डायोड जो होता है वो केवल एक दिशा में चालन करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि डीएनए में प्यूरिन क्षार है, तो इसका करेक्ट आंसर है कि एडिनिन वो गुआनिन, ये क्या है, डीएनए में प्यूरिन क्षार कौन कौन सा है, एडिनिन वो गुआनिन है, तो ये याद रखना है। अच्छा, ये क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि डीएनए का डबल हेलिक्स का मॉडल किसने दिया था, तो वाटसन और क्रिक ने दिया था। डीएनए का फुल फॉर्म क्या होता है, एक होता है डीएनए और एक होता है आरएनए, ठीक है, दोनों का फुल फॉर्म भी पूछा जाता है। डीएनए यानी कि डीऑक्सी न्यूक्लिक, डीऑक्सी, डीऑक्सी राइबो, है ना, डीऑक्सी राइबो न्यूक्लिक एसिड होता है, ठीक है, और ये हो गया राइबो न्यूक्लिक एसिड, ये याद रखना है, ठीक है, डीऑक्सी राइबो न्यूक्लिक एसिड और आरएनए हो गया राइबो न्यूक्लिक एसिड, तो ये याद रखना है दोस्तों। ये पूरा जीके और साइंस का क्वेश्चन होता है समाप्त। मैथ और रीजनिंग का क्वेश्चन मुझे टाइम नहीं मिल पाता है, आप चाहें तो आप।